हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मेरे YouTube channel study point eighty one में आपका स्वागत है। हम आज की इस वीडियो में लाभ क्या है एवं लाभ के विभिन्न प्रकार को देखेंगे। अब हम लोग आज के अपने टॉपिक की ओर चलते हैं। एक फर्म की कुल आय तथा कुल लागत के अंतर को लाभ कहते हैं, अर्थात साहसी का पुरस्कार ही लाभ कहलाता है। कुल आय में से उत्पादन के सभी खर्चों को निकालने के पश्चात जो शेष बचता है वह लाभ कहलाता है। किसी भी वस्तु का उत्पादन उत्पादन के विभिन्न साधनों के सहयोग से होता है, जैसे भूमि, श्रम, पूंजी, संगठन और साहसी। कुल आगम में से उत्पादन के इन साधनों को भुगतान करने के बाद जो शेष बचता है उसे लाभ कहते हैं। इस प्रकार साहसी को प्राप्त होने वाला पुरस्कार ही लाभ कहलाता है। कुल आय में से कुल लागत को घटाकर लाभ को ज्ञात किया जाता है। थॉमस के अनुसार लाभ उद्यमी का पुरस्कार है। मार्शल के अनुसार राष्ट्रीय लाभांश का वह भाग जो उद्यमी को व्यवसाय की जोखिम उठाने के उपलक्ष्य में प्राप्त होता है, लाभ कहलाता है। अब हम लोग लाभ के प्रकार को देख लेते हैं। मुख्य रूप से लाभ दो प्रकार का होता है। फर्स्ट, सकल लाभ, जिसे कुल लाभ या ग्रॉस प्रॉफिट भी कहा जाता है। सेकंड, निवल लाभ, जिसे शुद्ध लाभ या नेट प्रॉफिट भी कहा जाता है। अब हम लोग एक एक करके दोनों को समझ लेते हैं। सबसे पहले हम लोग सकल लाभ को देख लेते हैं। साधारण बोलचाल की भाषा में लाभ शब्द का प्रयोग कुल लाभ या ग्रॉस प्रॉफिट के लिए किया जाता है। किसी उत्पादक या फर्म की कुल आय या आगम में से उत्पादन के साधनों के पुरस्कार को निकाल देने के पश्चात जो शेष बचता है उसे सकल लाभ कहते हैं। अर्थात किसी फर्म की कुल आय तथा कुल उत्पादन व्यय का अंतर सकल लाभ या कुल लाभ कहलाता है। कुल आगम में से लागतों को घटाने के बाद जो शेष बचता है उसे सकल लाभ कहते हैं। अब हम लोग निवल लाभ या नेट प्रॉफिट को देख लेते हैं। निवल लाभ कुल लाभ या सकल लाभ का ही एक भाग है। किसी उद्यमी को केवल जोखिम उठाने तथा सौदा करने की योग्यता के बदले जो पुरस्कार मिलता है उसे निवल लाभ या नेट प्रॉफिट कहते हैं। अर्थात कुल आगम में से स्पष्ट तथा अस्पष्ट लागतों को घटा देने के पश्चात जो शेष बचता है वही निवल लाभ कहलाता है।
उत्पादक के निजी साधनों के लागत को स्पष्ट लागत और उत्पादक के वे सभी साधन जिसे वे बाहर से भुगतान करके प्राप्त करता है, उसे अस्पष्ट लागत कहते हैं। कुल आगम में से स्पष्ट और अस्पष्ट लागत को घटाकर भी निवल लाभ या नेट प्रॉफिट को ज्ञात किया जा सकता है। इस प्रकार हम लोगों ने आज के वीडियो में लाभ क्या है, सकल लाभ और निवल लाभ किसे कहते हैं, इसके बारे में जाना और समझने का प्रयास किया। इसी के साथ मेरा आज का वीडियो समाप्त होता है। मेरा आज का वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताएं। यदि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। हम लोग फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।